दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे अगर आपके play store से या आपका instagram update nahi ho raha hai, जैसे कि हम इस पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर हम सर्च करेंगे इंस्टाग्राम और यहाँ पर आपके सामने आ जाता है आपका इंस्टाग्राम। और यहाँ से आप अपने इंस्टाग्राम को अगर अपडेट करते हैं, आपके सामने यहाँ पर देखने को मिल जाता है pending या आपके सामने आ जाता है वेटिंग फॉर नेटवर्क। तो अपने इंस्टाग्राम को कैसे आप अपडेट करेंगे अपने play store से, वही मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। इस वीडियो के अंदर दो आसान सेटिंग बताएंगे जिन्हें अगर आप अप्लाई करते हैं तो आपका instagram update हो जाएगा। तो हम यहाँ से अभी इसे कैंसिल करेंगे। वो सेटिंग कौन सी है और आपको कहाँ पर मिलेंगी, इसके लिए आपको सबसे पहले अपने होम स्क्रीन पर आपको आ जाना है। होम स्क्रीन पर आने के बाद सबसे पहला सेटिंग आपको करना है अपने फ़ोन में और दूसरा सेटिंग आपको मिलेगा play store में। फ़ोन में सेटिंग करने से ये होगा कि अगर आपका नेटवर्क अच्छे से काम नहीं करेगा तो वो आपका सही हो जाएगा। और दूसरा सेटिंग है जो वो आपके play store में है, अगर play store अच्छे से काम नहीं करता है तो आपका play store सही हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन का सेटिंग ओपन करना है। फ़ोन का सेटिंग ओपन करने के बाद यहाँ पर आप सर्च बार पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको सर्च कर देना है रीसेट। जब आप यहाँ पर रीसेट सर्च करेंगे तो आपके सामने एक रीसेट्स नाम का सेटिंग आ जाएगा। जैसा कि आप देखेंगे, आप इस पर क्लिक करेंगे। जब आप इस पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद यानी कि यहाँ से बैक आएंगे और यहाँ पर आपको मिल जाएगा एक रीसेट और रीसेट के नीचे या आपको ऊपर मिल जाता है एक रीसेट नेटवर्क के सेटिंग। तो आपको यहाँ पर नेटवर्क के सेटिंग पर क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर आपको सेकेंड ऑप्शन मिलता है रीसेट नेटवर्क सेटिंग, आप इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आपको रीसेट सेटिंग पर क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे, अपने फ़ोन का आप पैटर्न डालेंगे यानी कि लॉक डालेंगे। अब यहाँ से आपका कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। यहाँ से आपको रीसेट पर क्लिक कर देना है। आपका नेटवर्क का जो सेटिंग होगा वो यहाँ पर रीसेट हो जाएगा। अब यहाँ से आपको आ जाना है बैक। बैक आने के बाद अब आपको करना क्या है कि अपने play store को आपको सेटिंग करना है। तो play store पर आपको कुछ देर दबा के रखना है। जब आप कुछ देर दबा के रखेंगे, यहाँ पर आ जाएगा एक आई बटन, आप इस पर क्लिक कर देंगे। आई बटन जब आ जाता है उस पर क्लिक कर देते हैं तो play store का ऐप इन्फो यहाँ पर आ जाता है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है स्टोरेज के नाम से, आप इस पर क्लिक करेंगे। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो सबसे नीचे आपको देखने को मिलेगा क्लियर चेस, आप इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको इलंग बगल में मिलेगा क्लियर डेटा, आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको इसे ओके कर देना है। जब यहाँ से आप इसे ओके करेंगे, अब यहाँ से आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद अब आपको अपने फ़ोन में एक बार यहाँ पर आपको एरोप्लेन मोड अप्लाई कर लेना है, जिसे कहते हैं फ्लाइट मोड। जब आप इसे एक बार अप्लाई करेंगे, अप्लाई करने के बाद आपको इसे हटा देना है।
हटाने के बाद अब यहाँ पर आपको क्या करना है कि अपने play store को आपको अब ओपन कर लेना है। यहाँ पर थोड़ा सा इंतजार करते हैं क्योंकि मैंने अभी फ्लाइट मोड अप्लाई किया है तो हमारा इंटरनेट काम नहीं करेगा। एक मिनट के लिए हम यहाँ पर थोड़ा इंतजार कर लेते हैं। अब हम यहाँ पर अपना play store ओपन करेंगे। play store ओपन करने के बाद इस तरीके से play store ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर हम फिर से सर्च करेंगे इंस्टाग्राम। जब आप यहाँ पर इंस्टाग्राम सर्च करते हैं, इस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप अपडेट पर क्लिक करेंगे। अपडेट पर क्लिक करने के बाद थोड़ा सा आप वेट करेंगे। अब यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा वेटिंग फॉर वाईफाई, तो यहाँ पर आपको डाउनलोड पर क्लिक कर देना है। डाउनलोड पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आपका सारा प्रॉब्लम फिक्स हो चुका है। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि आपके सामने जो आपका इंस्टाग्राम है वो अपडेट होना स्टार्ट हो चुका है। तो इस तरीके से आप अपने इंस्टाग्राम को नए वर्जन में आप अपडेट कर पाएंगे अगर आपके सामने update problem आ रहा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।